मेरिनर्स फैंस के सामने, तो वो मेरे लिए ऑलवेज मेमोरेबल रहता है। और मुझे जब मैं टायर्ड भी होता हूँ जब 70-80 मिनट्स में, तब जो वो लोग जो चीयर अप करते हैं उससे मुझे और ज़्यादा एनर्जी मिलता है और मैं और बेटर परफॉर्म करने का कोशिश करता हूँ। तो मैं कॉन्ग्रेचुलेशन बोलूँगा Indian super league को, और ये लास्ट टेन ईयर्स से हमारा इंडियन फुटबॉल को बहुत हेल्प किया है ग्रो करने में, फुटबॉलर्स को ग्रो करने में बहुत हेल्प किया है। एज ए मैं खुद का बोल सकता हूँ कि मैं एज ए प्लेयर बहुत ग्रो किया हूँ because of foreign coaches आए हैं बहुत सारे और उनके अंडर खेलना, साथ में जो टीममेट्स है बहुत सारे, जैसे स्पेनिश प्लेयर हो गए, फ्रांस के और भी बहुत सारे कंट्री के, तो वो लोग सब अपने नेशनल टीम के लिए खेलते हैं वहाँ पे। तो इधर आने के बाद हम उनके साथ जब खेले तो हमारा एज ए एवरीडे प्रैक्टिस करने के वजह से हमारा इंडिविजुअल क्वालिटी भी डेवलप हुआ है। तो उससे हम जब देश के लिए खेलने जाते हैं, पहले जो एक डर रहता था वो डर नहीं है अभी। हम लोग इसलिए देश के लिए और बेटर परफॉर्म कर पाते हैं। हम लोग ये चीज़ बहुत ज़्यादा हेल्प किया है। इसलिए अभी बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटी है क्योंकि और ये लीग के वजह से लोगों तक चीज़ें पहुंचा है कि फ़ुटबॉल में अपॉर्चुनिटी है, आप फुटबॉल को एक प्रोफेशन हिसाब प्रोफेशन की तरह ले सकते हो। क्योंकि हम लोग जब स्टार्ट किए थे फुटबॉल खेलना, सिर्फ पैशन था, देश के लिए खेलना है, ये हमारा बाद में जाके यही मेरा प्रोफेशन बनेगा, मैं एज ए प्रोफेशनल फुटबॉलर बनूंगा, इसी से ही मेरा घर चलेगा, ऐसा नहीं था उस टाइम, चीज़ें क्लियर नहीं था वैसा। तो अभी जब ये लीग आने के बाद हम लोग और ज़्यादा एक्सपोज़र मिला है, तो अभी बच्चे लोग जो है अभी करंट जनरेशन का, तो वो लोग प्रोफेशनली लेना चाहते हैं फुटबॉल को और वो लोग भी अपना बेस देखे, जैसे सारे क्लब के लिए खेलना चाहते हैं, देश को रिप्रेजेंट करना चाहते हैं, वो चीज़ बहुत अच्छा हुआ है मेरे हिसाब। फ़ैन बेस बहुत ज़्यादा बढ़ गया है और जैसे पहले लोग सिर्फ यूरोपियन फुटबॉल और इंग्लिश प्रीमियर लीग फॉलो करते थे, अभी कन्वर्ट हो रहा है इंडियन फुटबॉल के लिए और वो चीज़ बहुत पॉजिटिव लगता है मैं मुझे। और दूसरा चीज़ ये है कि इंडियन फुटबॉल में जैसे पहले से ही क्रेज़ रहा है कोलकाता में, जैसे कोलकाता को फुटबॉल की मक्का भी बोलते हैं क्योंकि ईस्ट बंगाल mohunbagan फैंस एक राइवलरी है, तो उसके लिए हम लोग, मैं जब भी mohunbagan के लिए खेलता हूँ मुझे ऑलवेज लाइक एक तो मेरा होम टाउन है और साथ में मुझे।
ऑलवेज फील होता है कि ये लोग बेस्ट फैंस है, मुझे ऐसा लगता है। और जब देश के लिए रिप्रेजेंट करता हूँ तो सारे टीम का फैंस होल इंडिया हम लोग को एक साथ होके जो सपोर्ट करते हैं। लास्ट टाइम हम लोग साफ कप भी खेले, जो बेंगलुरु में जो सपोर्ट था, जो एटमॉस्फेयर था, वो अनफॉरगेटेबल था और अमेजिंग। और मैं चाहता हूँ ऐसे ही इंडियन फुटबॉल में फैंस और ज़्यादा इंटरेक्ट हो और ज़्यादा फॉलो करे और ज़्यादा सपोर्ट करे, तो India as a unit together हम लोग इंडियन फुटबॉल और ग्रो कर सकते। पहला तो है कि हाल ही में हम लोग जो ISL चैम्पियन हुए और इतना साल से मेहनत कर रहे थे कि ISL ट्रॉफ़ी जीते, तो ISL ट्रॉफ़ी जीतना। और मेरा और एक मेमोरेबल चीज़ है कि मैं बेंगलोर एफसी के अगेंस्ट जो इंडिया का अभी बेस्ट गोलकीपर है गुरप्रीत सिंह संधू, उनको मैंने स्कोर किया था। मैं शायद दो तीन बार किया है Indian super league में, तो वो भी मेरे लिए एक मेमोरेबल रहा है। और और एज ए मैं बोलूँगा कि मेरे लिए हर एक मैच मेमोरेबल होता है जब मैं मेरे होम में खेलता हूँ अपने mohunbagan फैंस के सामने, मेरिनर्स फैंस के सामने, तो वो मेरे लिए ऑलवेज मेमोरेबल रहता है। और मुझे जब मैं टायर्ड भी होता हूँ जब सेवेंटी एट्टी मिनट्स में, तब जो वो लोग जो चीयर अप करते हैं उससे मुझे और ज़्यादा एनर्जी मिलता है और मैं और बेटर परफॉर्म करने का कोशिश करता हूँ। तो जैसे छोटे से ही हम लोग देखते आए एज ए बंगाली बॉय कि जब भी डार्बी होता है सब घर में लाइक हाँ अभी मेरा दोस्त भी ईस्ट बंगाल वाला है तो हाँ एक दिन हम लोग मतलब नहीं बात नहीं करेंगे, तू ईस्ट बंगाल मैं mohunbagan, ऐसा रहते थे हम लोग लाइक। तो वैसे सिचुएशन से अभी जैसे मैं एज ए प्रोफेशनल प्लेयर मैं सोचता हूँ कि ये चीज़ एज ए इंडियन फुटबॉल को ग्रो कर रहा है, ए, जैसे ये जो राइवली है जो 90 मिनट्स में ही रहे, मैं ये चीज़ बोलूँगा ऑलवेज, क्योंकि फैंस लोग 90 मिनट्स के बाद एक साथ, फिर मेरा भी बहुत दोस्त लोग है ईस्ट बंगाल है, बट हम लोग लाइक 90 मिनट्स के लिए ही सिर्फ राइवल है, उसके बाद हम लोग फिर दोस्त एक साथ बैठते खाते घूमते। तो मैं वही चीज़ ऑलवेज फैंस को बोलूँगा कि 90 मिनट्स में ही रखे और ग्राउंड के बाहर जाके फिर एक साथ घूमे फिरे, एंजॉय करे मूवमेंट को।
Extra time.
Latest news আর এক্সক্লুসিভ ভিডিওর সঙ্গে আপডেট থাকতে এখনই সাবস্ক্রাইব করুন আমাদের ইউটিউব চ্যানেল। বেল আইকনে ক্লিক করতে ভুলবেন না যেন।